तो ये वीडियो मेरे उन भाईयों के लिए जो टाटा ओनर्स और टाटा की कार ओन करते हैं और जिन्होंने अपना टाटा कार का स्टेरिंग वील रैप करवा रखा है अक्सर मैंने देखा है कि जब भी लोग स्टेरिंग वील रैप करवाने जाते हैं तो दुकान वाले स्टेरिंग वील को यहां से चढ़ा देते हैं उपर से हॉन के उपर से और उसका रीजन यही होता है कि आपका हॉन जो है वो प्रेस नहीं होता तो इसका एक सिंपल सा हैक मै अच्छता है इस साइड से भी एंड इस साइड से भी सेम तो आपको आपको उपर से करवानी की जरुवत नहीं है वो देखने में बहुत खराब लगता है अंदर से ही करवाईए पर हॉन को यहां से प्रेस करने के आदर डालिए तो आपका स्टेरिंग अच्छा भी देखे होगा कभी भी आपको धोका नहीं देगा